Hello everyone, today we have to do applications of derivative. और एप्लीकेशंस ऑफ डेरिवेटिव आपका चैप्टर सिक्स है एनसीईआरटी बुक का, ठीक है। और ये मोस्ट इंपॉर्टेंट चैप्टर है because इसमें आपको फाइव टॉपिक्स है, जो फाइव टॉपिक्स को वन बाय वन डील करना हमें। सबसे पहला टॉपिक आपका इसमें है एप्लीकेशंस ऑफ डेरिवेटिव में, वो जो पहला टॉपिक है वो है आपका rate of change, और सेकेंड टॉपिक आपका है इंक्रीजिंग एंड डिक्रीजिंग, थर्ड आपका टॉपिक है टेंजेंट एंड नॉर्मल्स, और फोर्थ टॉपिक आपका है अप्रोक्सीमेशंस, और लास्ट आपका जो है वो मैक्सिमा और मिनिमा। सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट जो आपका इसमें है वो है मैक्सिमा और मिनिमा। एक बात याद रखेंगे, जो एप्लीकेशंस ऑफ डेरिवेटिव जो AOD शॉर्ट में बोलते हैं, तो AOD से आपको टेन मार्क्स के क्वेश्चंस पूछे जाते हैं बोर्ड एग्जामिनेशंस में, जिसमें से सिक्स मार्क्स में एक क्वेश्चन फिक्स होता है जो आपको मैक्सिमा और मिनिमा से दिया जाता है, ठीक है ना। मोस्टली आपको मैक्सिमा मिनिमा से क्वेश्चंस आपको दिए जाते हैं सिक्स मार्क्स के। बाकी जो फोर मार्क्स के क्वेश्चंस होते हैं वो या तो आपको rate of change से मिलेगा, या आपको इंक्रीजिंग डिक्रीजिंग इंक्रीजिंग और डिक्रीजिंग से मिलेगा, या आपका टेंजेंट एंड नॉर्मल्स या अप्रोक्सीमेशंस। और जो चार मार्क्स से जो ये चार एक्सरसाइज हैं <clears throat> तो उसमें से सबसे ज़्यादा जो इंपॉर्टेंट आपको हो जाता है वो टेंजेंट एंड नॉर्मल्स होता है। बट आज जो हमें करना है, आज जो सबसे पहले पहला जो टॉपिक इसका है वो है आपका rate of change, और आज हमें पढ़ना है rate of change के बारे में, ठीक है। But before studying applications of derivative you must have knowledge about uh, differentiations, ठीक है, क्योंकि if you don't know uh, differentiation तो might be possible that you will not be able to solve uh, questions of A O D, because आपको ये applications of derivative है, जो आपने differentiation किया है, differentiation का यहाँ पे applications है। Word problem होंगे, बाद में आपको differentiate ही करना है। जो आपके पांच टॉपिक्स हमने बताए थे लाइन वाइज, सब में आपको डिफरेंशिएशन का ही एप्लीकेशंस है, ठीक है ना। तो डिफरेंशिएशन आना आपको इंपॉर्टेंट है। अगर डिफरेंशिएशन नहीं आता है तो फर्स्टली आपको डिफरेंशिएशन के वीडियो बेसिक जितनी भी नॉलेज है आपको डिफरेंशिएशन के आनी चाहिए। चेन रूल क्या होता है आपको ये आना चाहिए, है ना। और उसके बाद अगर आपको नहीं आता है तो डिस्क्रिप्शन में मैं आपको डिफरेंशिएशंस के लिंक मैंने डाल दिया है, तो आप पहले डिफरेंशिएशन वॉच कर लेंगे, ठीक है। अगर आपको आता है तो वेल एंड गुड। ऐसे भी आपको अगर आप एप्लीकेशंस ऑफ डेरिवेटिव देख रहे हैं तो आपको डेरिवेटिव आती ही होगी, ठीक है ना। अगर नहीं आता है then only I am telling about that, okay. तो चलिए आज का हमारा टॉपिक है रेट rate of change. तो हमें जानना है कि rate of change होता क्या है, ठीक है। तो हम इसे ना विद एग्जाम्पल समझते हैं कि होता क्या है। सपोज हम एक छोटा सा एग्जाम्पल लेते हैं, और हमने एक एग्जाम्पल लिया, एक सर्कल हमारा है, ठीक है, और ये सर्कल का ये हमारा रेडियस है, क्लियर है। अगर सपोज मैंने यहाँ मान लिया कि इसका रेडियस हमारा वन सेंटीमीटर है, ठीक है, वन सेंटीमीटर हमने मान लिया। और हमने एक सर्कल लिया, बड़ा सा सर्कल लिया, ठीक है ना, और इसका रेडियस को हमने मान लिया टू सेंटीमीटर। और इसके बाद हमने किया कि एक सर्कल और लिया जो छोटा जरा सा लिया है ना, इसके रेडियस को हमने जीरो पॉइंट फाइव सेंटीमीटर मान लिया, ठीक है। देखिए यहाँ पे समझिएगा इस बात को, आपका जो rate of change है, आ, इसका मतलब ये हुआ कि आप क्या कर रहे हैं, किसी एक क्वांटिटी को दूसरे क्वांटिटी के रिस्पेक्ट में आप चेंज कर रहे हैं, ठीक है। जैसे आप यहाँ पे देखें, अगर मैं ये सर्कल है, अगर मैं बात करूँ इसके एरिया की बात करूँ, ठीक है ना, तो इसका एरिया का फॉर्मूला क्या होता है, पाई आर स्क्वायर, ठीक है, पाई आर स्क्वायर हमारा एरिया ऑफ सर्कल होता है। तो आप जैसे आर को चेंज करेंगे तो हमारा एरिया भी क्या करेगा, चेंज करेगा। समझेंगे आप, आर को चेंज करेंगे तो एरिया चेंज करेगा। अभी आर यहाँ जीरो पॉइंट फाइव है तो एरिया कुछ और निकलेगा। आर अगर मैं यहाँ वन डालूंगा तो एरिया इंक्रीज करेगा, आर मैं टू डालूंगा तो एरिया इंक्रीज कर रहा है। तो क्या हो रहा है कि आपका एरिया इंक्रीज कर रहा है, ठीक है ना, मीन्स एरिया पे चेंजिंग हो रही है विद रिस्पेक्ट टू रेडियस। मतलब हम इसे कैसे शो करते हैं कि आपका एरिया चेंज कर रहा है विद रिस्पेक्ट टू are, ठीक है। तो ये जो आपका एरिया डिपेंडेंट है, आर आपका क्या है, इंडिपेंडेंट है। जैसे कि आपने डिफरेंशिएशन में पढ़ा था, समझेंगे सारी बात को, ठीक है ना, आपने d y by d x पढ़ा था वहाँ पे, इसका मतलब क्या है, वाई हमारा डिपेंडेंट है और एक्स हमारा क्या है, independent, means y is changing with respect to x। इसको हम क्या लिखते हैं, y is changing with respect to x। अब यहाँ पे क्या हो रहा है, यहाँ पे हो रहा है आपका area, area of circle, area of circle is changing, okay, with respect to radius. समझेंगे ध्यान से। अब यहाँ पे एरिया की बात हो रही है तो एरिया हमारा, एरिया हमारे क्वांटिटी है जो चेंज कर रहा है विद रिस्पेक्ट टू रेडियस। तो ये ज़रूरी नहीं है कि आपका एरिया सिर्फ और सिर्फ रेडियस के रिस्पेक्ट में ही चेंज करे, ठीक है ना। आप समझेंगे इस बात को, मैं क्या बताना चाह रहा हूँ। अगर सपोज ये हमारा एरिया है, ठीक है, ये हमारा रेडियस है, ठीक है, तो एरिया जो चेंज करने के लिए, एरिया ऑफ सर्कल चेंज करने के दो तरीके हो सकते हैं, दो तरीके से ये क्वांटिटी हमारा चेंज कर सकता है, ठीक है। एक तो है आपका एरिया जो है वो रेडियस के रिस्पेक्ट में चेंज कर जाए, या ये भी दिया हुआ होगा क्वेश्चन पे मेंशन किया रहेगा आपको कि जो आपका एरिया है, आपका एरिया किसके रिस्पेक्ट में चेंज कर रहा है, टाइम के रिस्पेक्ट में चेंज कर रहा है। क्लियर है। जब एरिया हमारा टाइम के रिस्पेक्ट में चेंज करेगा तो कैसे चेंज करेगा, आप इसको समझिए। अगर मैं यहाँ पे बताना चाहता हूँ, यहाँ पे समझेंगे, ठीक है। अगर एरिया आपका है, एरिया ऑफ सर्कल होता है पाई आर स्क्वायर, अगर टाइम के रिस्पेक्ट में चेंज कर रहे हैं तो आप इसे डिफरेंशिएट करेंगे विद रिस्पेक्ट टू टाइम, है ना, तो ये आपका डी ए अपॉन में डी टी हो जाएगा इक्वल टू पाई हमारा कांस्टेंट, तो पाई को डिफरेंशिएट नहीं करेंगे, आर स्क्वायर को हम डिफरेंशिएट करेंगे, तो आर स्क्वायर को डिफरेंशिएट करने में कितना टू are आएगा। अब चेन रूल याद कीजिए, आर स्क्वायर को डिफरेंशिएट करेंगे तो टू are आएगा, फिर बाद में हम डिफरेंशिएट कर रहे हैं विद रिस्पेक्ट टू टी, तो हमने फिर बाद में आर को डिफरेंशिएट करना है, तो आर को डिफरेंशिएट करेंगे तो कितना आएगा, d r upon d t. हम ऐसे ऐसे डिफरेंशिएट करेंगे जब हम डिफरेंशिएट करेंगे with respect to time. Clear है।
अभी इसके बारे में बहुत सारी चीज़ें आपको डिटेल करके बतानी है, ठीक है ना। थोड़ी थोड़ी बातें मैं आपको स्टार्ट कर रहा हूँ, बता रहा हूँ। अब इसमें क्या होगा कि ये d r upon d t की वैल्यू आपको कहीं नहीं कहीं से निकालना पड़ेगा या दिया हुआ रहेगा, ये सारी चीज़ें हम क्वेश्चंस में समझेंगे, ठीक है। तो आप जो यहाँ पे आप कर रहे हो कि हमें क्या करना है कि एरिया ऑफ सर्कल के बारे में, एरिया ऑफ सर्कल का जो rate of change हो रहा है, क्या हो रहा है विद रिस्पेक्ट टू या तो रेडियस या विद रिस्पेक्ट टू टाइम, ठीक है ना। इसे कहते हैं rate of change, rate of change of one quantity with respect to another quantity. अब एक बात यहाँ पे और समझने की ये है, उसको ध्यान से समझेंगे। अगर कहीं पे आपको निकालना है, क्वेश्चन से दिया हुआ है आपको एरिया निकालना है, तो इसका मतलब क्या हुआ, इसका मतलब समझेंगे लैंग्वेज में। इसका मतलब ये हुआ कि आपका एरिया चेंज कर रहा है विद रिस्पेक्ट टू रेडियस। तो विद रिस्पेक्ट टू रेडियस कैसे लिखेंगे, आपका एरिया जो है, एरिया पे चेंज हो रहा है, area area changing, area changing, ठीक है ना, per unit, per unit of radius, per unit of radius. आप जैसे है ना, आप एक यूनिट चेंज कीजिएगा तो आपका एरिया चेंज करेगा, वो या तो वन सेंटीमीटर ले ले या वन मीटर ले ले ना, what ever given दिया, ठीक है ना। तो इसका मतलब क्या आ रहा है कि इसका मतलब ये हुआ कि पर यूनिट में आपका ये एरिया चेंज कर रहा है। इसको डायरेक्ट प्रैक्टिकल समझना चाहते हैं तो प्रैक्टिकली आप ये समझ सकते हैं। अगर मैं कहीं लिख दूं, सपोज हमारा एरिया जो है, अगर विद रिस्पेक्ट टू are कर रहा हूं, अगर मेरा लिखा हुआ है एट सेंटीमीटर स्क्वायर पर सेंटीमीटर, ठीक है ना। इसका मतलब क्या हुआ कि एक सेंटीमीटर में एरिया जो हमारा चेंज कर रहा है वो कितना चेंज कर रहा है, एट सेंटीमीटर स्क्वायर चेंज कर रहा है, ठीक है ना। इसका मतलब आपका ये हुआ, ठीक है। अब इसे नोट कर लें। तो अभी देखिए मैं आपको कुछ चीज़ें बता रहा हूँ, इस बात को बहुत ध्यान से समझेंगे आप, ठीक है। और आपको पता है कि एरिया का जो हमारा यूनिट होता है, एरिया का जो यूनिट होता है वो क्या होता है, स्क्वायर यूनिट, है ना। स्क्वायर यूनिट मीन्स अगर आप सेंटीमीटर लेते हैं तो हम क्या लिखते हैं यहाँ पे, सेंटीमीटर स्क्वायर। अगर आप मीटर लेते हैं तो हम क्या लिखते हैं, मीटर स्क्वायर, है ना, एक्सेट्रा। आप डेसीमीटर, मिलीमीटर जो दे रखा है यूनिट्स उसके अलोंग लेंगे, है ना। अगर हमारा वहाँ पे देखा दे रखा है सेंटीमीटर के फॉर्म में तो एरिया सेंटीमीटर स्क्वायर रहेगा, मीटर गिवन होगा तो मीटर स्क्वायर रहेगा। चाहे जो भी दे रखा है दिया हुआ यूनिट वो क्या होता है, स्क्वायर यूनिट हमारा एरिया होता है। अगर वॉल्यूम की बात करूँ तो वॉल्यूम क्या होता है, अगर सेंटीमीटर है तो सेंटीमीटर क्यूब, मीटर है तो मीटर क्यूब, है ना। अब इसी तरह से देखें, आप समझेंगे यहाँ पे अभी क्या बताना चाह रहा हूँ, इस सारी बात को समझेंगे। अगर एक बात ये आपको इंट्रो समझ में आ गया, उसके बाद क्वेश्चंस आपके लिए बहुत ही आसान है, सिंपल तरीके से आपको क्वेश्चंस समझ में आपको आ जाएंगे, ठीक है। अब जैसे देखिए लेंथ हो गया, लेंथ में आप लेंथ आप बोल दें, आप इसके लिए हाइट बोल दें, रेडियस बोल दें आप, ठीक है ना, सरकमफ्रेंस बोल दे आप, या एक्सेट्रा, है ना। ये सारी चीज़ें जो होती हैं इसका हमारा यूनिट डायरेक्ट सेंटीमीटर तो सेंटीमीटर रहेगा, मीटर है तो मीटर रहेगा, ठीक है ना। ये बताने का क्या मतलब हुआ, ये मैंने क्यों बताया है कि आप इससे वर्ड प्रॉब्लम में कुछ चीज़ें होती हैं वहाँ पे आपको वैल्यू गिवन होती है और आपको आइडेंटिफाई करना पड़ता है कि वो एरिया है कि वॉल्यूम है या रेडियस की बात की जा रही है या साइड की बात की जा रही है ना। तो अगर सपोज कहीं गिवन है आपको Eight centimetre square per centimetre, है ना। अगर मैं ये बात कर रहा हूँ सर्कल की, ठीक है ना, अगर मैं सर्कल की बात कर रहा हूँ, अगर मैं लिख दिया eight centimetre square per centimetre, इसका मतलब क्या हुआ कि सेंटीमीटर स्क्वायर आते ही माइंड में क्लिक करना चाहिए कि आप एरिया को चेंज कर रहे हैं विद रिस्पेक्ट टू रेडियस, ठीक है ना, विद रिस्पेक्ट टू रेडियस आप क्या कर रहे हैं, एरिया को चेंज कर रहे हैं। अगर सपोज एक बात बात कर रहा हूँ, बता रहा हूँ मैं, अगर मान लीजिए आप आप क्यूब की बात कर रहे हैं, ठीक है ना, क्यूब की बात कर रहे हैं, और क्यूब की बात में अगर हमने इसके साइड, इसके एज को हमने अगर एक्स ले लिया, अगर हमारे को यहाँ पे गिवन है, मान लेते हैं twelve centimetre square per centimetre. अब इसका मतलब क्या होगा कि एरिया जो है ये साइड के रिस्पेक्ट में हमारा क्या हो रहा है, एज के रिस्पेक्ट में चेंज कर रहा है, तो हम क्या लिखेंगे, ट्वेल्व सेंटीमीटर स्क्वायर, मतलब क्या हो गया, एरिया जो है हमारा साइड के रिस्पेक्ट में चेंज कर रहा है, ठीक है। और यहाँ पे एक बात देख लीजिए, अगर सपोज यहाँ पे twelve centimetre square per second ना होकर मान लीजिए twelve centimetre square per second होता, पर सेकेंड होता, ठीक है ना, इसका मतलब ये हुआ कि यहाँ पे जो आपका एरिया है वो टाइम के रिस्पेक्ट में चेंज कर रहा है। अगर क्वेश्चन में दिया होता कि एरिया is changing, है ना, twelve centimetre square per second, मतलब एरिया जो है टाइम के रिस्पेक्ट में हमारा क्या कर रहा है, चेंज कर रहा है। क्लियर इतनी बातें? छोटी छोटी बात क्या देखिए, क्या एरिया को कैपिटल ए से हमें रिप्रेजेंट करना है। अगर एरिया गिवन है आपको तो एरिया को आप एरिया को कैपिटल ए से रिप्रेजेंट कर लेंगे, वॉल्यूम को कैपिटल वी से कर लेंगे, रेडियस को आर से रिप्रेजेंट कर लेंगे, ठीक है ना। इस तरीके से हम एक अल्फाबेट से हम उसे रिप्रेजेंट कर लेते हैं, ठीक है। और समझेंगे एक बात, अगर मैंने कहीं सपोज यहाँ लिख दिया आपको, अभी मैं नहीं बता रहा हूँ कि ये सर्कल का है या आपका कोन का है या स्फीयर का है, ठीक है ना, मैं डायरेक्टली बता रहा हूँ। सपोज यहाँ मैं लिख दिया ten centimetre cube per centimetre, है ना, या मैं लिख दूँ ten centimetre cube per second, है ना। इसका मतलब क्या हुआ कि किसी न किसी का वॉल्यूम है, ठीक है ना, और किसके रिस्पेक्ट में है, उसके लेंथ एज के रिस्पेक्ट में है, ठीक है ना। अगर तो ये वॉल्यूम हमारा जो वॉल्यूम है वो साइड के रिस्पेक्ट में हो सकता है, या ये अगर मैं इसकी बात कर लूँ, स्फीयर की बात कर लूँ, तो ये जो हमारा वॉल्यूम है वो रेडियस के रिस्पेक्ट में होगा, है ना। सेंटीमीटर गिवन है, इसे रेडियस आ सकता है। या अगर मैं बात करूँ आपको किसकी, अगर मैं बात करूँ क्यूब की, तो क्यूब में आपका साइड आता है, है ना। तो अगर मैं क्यूब की बात करूंगा तो वॉल्यूम जो है साइड के रिस्पेक्ट में चेंज कर रहा है, ठीक है। अगर यहाँ पर पर सेकेंड गिवन है, इसका मतलब क्या होगा कि जो वॉल्यूम है वो आपको टाइम के रिस्पेक्ट में चेंज कर रहा है, ठीक है ना। इस वाले केस में वॉल्यूम आपको टाइम के रिस्पेक्ट में चेंज कर रहा है, इस वाले में आपको जो वॉल्यूम है वो आपका साइड या रेडियस के रिस्पेक्ट में चेंज कर रहा है। ये छोटी छोटी चीज़ें हैं जो आपको मालूम होना जरूरी है, ठीक है। कुछ बेसिक्स फार्मूले हैं जो आपको rate of change में यूज करने हैं, ठीक है। तो वो बेसिक्स फार्मूले हमें याद होने चाहिए, ठीक है। मैं यहाँ पे लिख देता हूँ, आप इसे लर्न कर लीजिएगा, ठीक है, जो क्लास टेंथ में आपने पढ़ा था। जैसे अगर मैं बात करूँ यहाँ पे क्यूब की बात करूँ, ठीक है ना, तो क्यूब जो आपका होता है कुछ इस शेप का होता है और हमने सपोज इसके एज को एक्स मान लिया, तो आपको पता है कि total surface area total surface area of cube आपका होता है सिक्स इंटू में साइड का स्क्वायर। लेटरल सरफेस एरिया आपका होता है फोर इंटू में साइड का स्क्वायर, है ना। लेटरल सरफेस एरिया में हम बॉटम को और टॉप को नहीं लेते हैं, जो फोर साइड्स होते हैं उसका एरिया हम लेते हैं, ठीक है। इसके बाद इसकी वॉल्यूम की बात करूँ तो वॉल्यूम इसका होता है आपका साइड the cube, means अगर साइड को हमने एक्स माना है तो एक्स the cube, ठीक है। ये बात हो गई क्यूब की। इसके बाद बात करेंगे हम कोन की, ठीक है ना। अगर मैं कोन की बात करूं तो कोन का शेप कुछ ऐसा होता है आपका, ये आपका रेडियस है, ये आपकी हाइट है, ठीक है ना। अगर मैं बात करूं इसकी टोटल सरफेस एरिया, तो टोटल सरफेस एरिया इसका होता है pi R L plus pi R square. जो इसका कर्व सरफेस एरिया होता है पाई आर एल, और जो ये आपका बॉटम वाला है ये सर्कुलर शेप है उसका पाई आर स्क्वायर. तो ये हमारा हो गया टोटल सरफेस एरिया। अगर मैं इसकी कर्व सरफेस एरिया की बात करूँ तो कर्व सरफेस एरिया में सिर्फ पाई आर एल होता है, ओनली पाई आर एल, ठीक है। अगर इसकी वॉल्यूम की बात करूँ तो वॉल्यूम होता है one by three pi R square H, है ना। ये सारी चीज़ें हमें क्लास टेन में पढ़नी थी, मैं यहाँ पर इसलिए लिख देता हूँ आपको, अगर आपको बाय the भूल चुके हैं तो इसे आप याद कर लेंगे, ठीक है। तो कोन के बाद बात आ गई आपकी स्फीयर की, ठीक है ना। अगर मैं स्फीयर की बात करूं तो स्फीयर में क्या होगा आपका, ठीक है ना। सपोज ये हमारा स्फीयर है, ये हमारा रेडियस are है, ठीक है ना। तो इसका जो आपका टोटल सरफेस एरिया होता है, total surface area of sphere होता है, ये पाई आर स्क्वायर होता है। अगर मैं इसकी वॉल्यूम की बात करूं तो ये होता है four by three pi R cube, है ना, four by three pi R cube. और इसका कर्व सरफेस एरिया होता है टू पाई are square, ठीक है ना। तो जैसे जैसे यूज होगा मैं आपको बताता रहूंगा। आप देखेंगे इसके बाद स्फीयर के बाद बात आपको आ गई सिलेंडर की। देखेंगे सिलेंडर में क्या है आपका, सिलेंडर में आपका होगा, सिलेंडर शेप कुछ ऐसा होता है, ठीक है। ये रेडियस हो गया आपका और ये इसकी हाइट हो गई। इसका टोटल सरफेस एरिया आपका होता है two pi R H plus two pi R square. जो टू पाई आर एच होता है वो कर्व सरफेस एरिया आता है, कर्व सरफेस एरिया होता है, और two pi R square pi R pi R square plus pi R square, ये टू पाई are square हो गया, ठीक है। तो ये टोटल सरफेस एरिया हो गया। अगर मैं कर्व सरफेस एरिया की बात करूं तो ये two pi R H, only two pi R H होगा। अगर मैं इसमें वॉल्यूम की बात करूं तो इसका वॉल्यूम होगा आपको पाई आर स्क्वायर एच. ये कुछ छोटी छोटी चीज़ें हैं जो आपको याद होना चाहिए। और आपको सर्कल के लिए तो पता ही है पाई आर स्क्वायर होता है। अगर सर्कल की बात करूं, सर्कल का जो एरिया होता है, सर्कल का एरिया पाई आर स्क्वायर होता है। इसका सरकमफ्रेंस जो होता है आपका ये होता है two pi two pi r, ठीक है ना, टू पाई are आपका सरकमफ्रेंस होता है, ठीक है ना। तो ये कुछ चीज़ें हैं जो आपको याद रखनी है, ठीक है ना। आप इसे नोट कर लीजिएगा, नोट करने के बाद इसे याद कर लेंगे आप। इसके बाद हम इस पे क्वेश्चंस करेंगे, ठीक है। अगर बाय the way कुछ कॉन्सेप्ट्स और बताने हैं तो मैं डायरेक्ट क्वेश्चंस के थ्रू ही आपको वहाँ पर समझाऊंगा और वहाँ बताऊंगा, ठीक है ना। और इतनी बात से आप आ, मेरे अकॉर्डिंगली बहुत आराम से rate of change आप कर लेंगे। तो सिक्स पॉइंट वन का हम वेरी फर्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, ठीक है। आप स्क्रीन पे देखेंगे क्वेश्चन आपको आ रहा होगा। क्वेश्चन है आपका, find the rate of change of area of circle with respect to its radius r. Means area of circle आपको फाइंड करना है। और यहाँ पर आपको बता बता दिया जा चुका है कि जो एरिया ऑफ सर्कल है उसे हमें डिफरेंशिएट करना है with respect to r, mean change करना है विद रिस्पेक्ट टू are, ठीक है ना। तो अब यहाँ पे देखिए, आपको पता है कि एरिया ऑफ सर्कल जो होता है, एरिया ऑफ सर्कल ये पाई आर स्क्वायर होता है, ये सर्कल है, इससे हमने रेडियस को आर ले लिया, ठीक है। तो एरिया हमारा, एरिया ऑफ सर्कल को हम ए मान लिए और ये हमारा है पाई आर स्क्वायर, फाइन। तो हमें फाइंड क्या करना है, हमें फाइंड करना है एक्चुअली हमें फाइंड करना है area with respect to r when, यहाँ पे दो बातें हैं। फर्स्ट पॉइंट में आपको गिवन है कि when r equal to three centimetre हो, ठीक है। और सेकेंड में क्या फाइंड करना है आपको, एरिया फाइंड करना है विद रिस्पेक्ट टू are जब आपका आर क्या है फोर सेंटीमीटर हो, ठीक है ना। आपको ये फाइंड करना है, ये आपका क्या होगा, ठीक है। तो चलिए हम इसे डिफ्रेंशिएट करेंगे, डिफ्रेंशिएट करेंगे with respect to r we get. अगर हम इसे आर के रिस्पेक्ट में करेंगे तो ये पाई कांस्टेंट छोड़ देंगे, आर स्क्वायर को अगर आप डिफ्रेंशिएट करेंगे तो डिफ्रेंशिएशन आपको आना चाहिए। आर स्क्वायर को डिफ्रेंशिएट करेंगे तो टू are होगा, उसके बाद आर को डिफ्रेंशिएट करेंगे तो कितना आएगा d r upon d r, क्योंकि हम आर के रिस्पेक्ट में चेंज कर रहे हैं और आर को आर के रिस्पेक्ट में चेंज करेंगे वैल्यू वन आएगी, है ना। जैसे एक्स को एक्स के रिस्पेक्ट में चेंज करते थे वैल्यू वन आती थी, ठीक है। तो आपको एरिया आपको आगे यहाँ पे कितना आ गई है टू पाई are हो गया, ठीक है। तो वेरी फर्स्ट पॉइंट क्या गिवन है, जब आर की वैल्यू थ्री सेंटीमीटर हो, ठीक है ना। मींस हमें इंस्टेंटेनियस चेंज चाहिए जब आर की वैल्यू थ्री पे, ठीक है। मींस एरिया हमें चाहिए when r is equal to three centimetre. तो आपको क्या करना, जहां आर वहां थ्री सेंटीमीटर पुट कर दें तो ये टू पाई थ्री मीन्स कितना हो गया सिक्स पाई। अब यहाँ पे देखिए हमें यूनिट्स को मेंशन करना है, तो एरिया किसके लिए होता है, स्क्वायर यूनिट्स। तो हमें रेडियस किस फॉर्म में दे रखा, सेंटीमीटर में गिवन है, है ना। तो अगर ये सेंटीमीटर में गिवन है तो हमारा एरिया के लिए क्या आएगा, सेंटीमीटर स्क्वायर पर रेडियस के लिए क्या आएगा, सेंटीमीटर, है ना। तो आपको ऐसे लिख कर दिखाना है। तो आपका एरिया कितना हो गया, six pi centimetre square per centimetre. हमने बताया था ना आपको स्टार्टिंग में कि ये एरिया, इसका मतलब क्या हुआ कि आपका एक सेंटीमीटर रेडियस अगर एक सेंटीमीटर है तो एक सेंटीमीटर में ये एरिया कितना इंक्रीज कर रहा है, six pi centimetre square change कर रहा है, ठीक है ना। इतनी बातें। अगर इसका सेकेंड वाला पॉइंट निकालना है तो कुछ नहीं करना है आपको, बस जहाँ पे आर है वहाँ पे वैल्यू फोर पुट कर दें, जो आएगा वो आपका रिजल्ट हो जाएगा, ठीक है ना। ये आप खुद से कर लेंगे। इसके बाद हम क्वेश्चन नंबर देखते हैं। क्वेश्चन टू दिया हुआ है। क्वेश्चन टू में क्या गिवन है, इससे पहले आप इसे नोट कर लीजिए, मैं फिर क्वेश्चन टू करवाता हूँ मैं आपको। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। क्वेश्चन टू है और इसमें गिवन है आपको the volume of a cube is increasing at the rate of eight centimetre cube per second. Eight centimetre cube per second, it means that ये हमारा वॉल्यूम गिवन है विद रिस्पेक्ट टू टाइम। आगे गिवन है आपको how fast is the surface area increasing when the length of an edge is twelve centimetre. तो इसका सरफेस एरिया कितने के रेट से इंक्रीज करेगा जब इसका लेंथ ऑफ एज जो है वो ट्वेल्व सेंटीमीटर है। तो इसमें हमें सबसे पहले क्या गिवन है, सबसे पहले आपको इसमें गिवन है आपको volume with respect to time जो कि आपको है eight centimetre cube per second. तो पहले जो क्वांटिटीज गिवन है हम उसे यहाँ पे मेंशन कर देंगे। क्वेश्चन टू है ये आपका। तो हमें यहाँ पे गिवन है d V by d t volume with respect to time, ये गिवन आपको eight centimetre cube per second, ठीक है, क्योंकि सेंटीमीटर क्यूब को देख कर हमें समझ में आ गया कि हमारा वॉल्यूम है। तो चलिए यहाँ पे एक डायग्राम बना लेते हैं क्यूब का, ठीक है, और हमने इसे साइड को एक्स मान लिया। तो हमें फाइंड क्या करना है, बेसिकली हमें फाइंड करना है, क्वेश्चन कह रहा है कि आपको एरिया निकालना है, एरिया कितने के रेट से, कितने फास्ट रेट से इंक्रीज कर रही है, कब, जब उसका साइड कितना हो ट्वेल्व सेंटीमीटर, हमें ये फाइंड करना है, ठीक है। तो अब यहाँ पे देखिए आप, देखिए ये हमारा वॉल्यूम टाइम के रिस्पेक्ट में, तो हमें एरिया भी टाइम के रिस्पेक्ट में ही निकालना है, ठीक है ना। आप ऐसे भी लॉजिक लगाकर समझ सकते हैं, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे, तो यहाँ पे हमने क्या किया, साइड इसके इसकी एज को हमने मान लिया एक्स, तो यहाँ पर लेट कर लेंगे, लेट साइड ऑफ क्यूब, इसको हमने एक्स लेट कर लिया, ठीक है। अब हमें फाइंड करना है एरिया, तो अब यहाँ पे देखिए area of cube, area of cube होता है सिक्स इंटू साइड का स्क्वायर। तो आप कहेंगे सर आपने दो फॉर्मूले लिखवाए थे एरिया ऑफ क्यूब के, एक था आपका area of cube total surface area, एक था लेटरल सरफेस एरिया, और यहाँ पे कुछ भी मेंशन नहीं किया गया हुआ है कि टोटल सरफेस एरिया फाइंड करना है या लेटरल सरफेस एरिया फाइंड करना है, फाइन। तो जब कुछ भी मेंशन नहीं किया हुआ होता है तो हम टोटल सरफेस एरिया ही फाइंड करते हैं, ठीक है। लेटरल सरफेस एरिया गिवन होता तो अगर लेटरल सरफेस एरिया फाइंड करना होता तो गिवन होता, ठीक है। कुछ भी नहीं बोला गया है इसलिए हम टोटल सरफेस एरिया लिए, ठीक है। एरिया हमारा ए है सिक्स इंटू में साइड का स्क्वायर, और हमें इसे डिफ्रेंशिएट करना है विद रिस्पेक्ट टू टाइम, तो हमने यहाँ लिखा differentiate with respect to t we get, ठीक है। अगर हम इसे एरिया को टाइम के रिस्पेक्ट में करेंगे तो d A upon d t is equal to six constant as it is रहेगा। एक्स स्क्वायर को डिफ्रेंशिएट करेंगे तो टू एक्स होगा, हमने चेन रूल अप्लाई किया है, एक्स स्क्वायर को डिफ्रेंशिएट किया टू एक्स हो गया, फिर एक्स को डिफ्रेंशिएट करेंगे तो ये d x upon d t है, ठीक है ना। ये छोटी सी डिफ्रेंशिएशन जो बेसिक्स है ये आपको आनी चाहिए, अगर नहीं आता है तो मैंने चेन रूल का डिस्क्रिप्शन सॉरी चेन रूल का लिंक जो है मैंने डिस्क्रिप्शन में मेंशन कर दिया, आप देख सकते हैं। तो हमारा d A upon d t जो है, एरिया जो है कितना हो गया twelve x d x by d t. तो हमें यहाँ पे x तो पता है, x हमारा ट्वेल्व है, ठीक है। अभी हम पुट करेंगे जब हम d x d x upon d t की वैल्यू को यहाँ पे पुट कर दे तो, बट हमें यहाँ पे d x upon d t की वैल्यू नहीं गिवन है। तो एक एक बात हमें पता है कि हमारे को वॉल्यूम गिवन है eight centimetre cube per second. हम इसके इसके थ्रू वॉल्यूम के थ्रू हम d x upon d t की वैल्यू फाइंड करेंगे, ठीक है। तो आपने इसे मान लो कि ये हमारा क्या है, टू मान लीजिए इसे आप, और जिससे आप फर्स्ट मान लीजिए, ठीक है। तो हमने क्या करना है यहाँ पे, now volume पे काम करेंगे। तो वॉल्यूम आपका वॉल्यूम ऑफ क्यूब क्या होता है, साइड का क्यूब होता है, ठीक है। तो वॉल्यूम को आप v मान लें तो v equal to side का क्यूब हो गया। तो यहाँ से हम इसे डिफ्रेंशिएट करेंगे विद रिस्पेक्ट टू टाइम। तो डिफ्रेंशिएट करने पे आपको ये d v by d t होगा, और इसे डिफ्रेंशिएट करेंगे तो थ्री एक्स स्क्वायर, आपने थ्री एक्स स्क्वायर को डिफ्रेंशिएट किया, सॉरी एक्स एक्स क्यूब को डिफ्रेंशिएट किया तो थ्री एक्स स्क्वायर आ गया। अब हमें एक्स को डिफ्रेंशिएट करना है तो ये आपको d x by d t आएगा, ठीक है। अब देखिए ये d v by d t की वैल्यू कितनी है, d v by d t की वैल्यू एट है, तो हमने यहाँ पे पुट कर देना है यहाँ पे एट, एट इक्वल टू में थ्री एक्स स्क्वायर और ये d x by d t हो गया, और हमने यहाँ मेंशन कर देना है कि हमने d v by d t की वैल्यू को फ्रॉम फर्स्ट लिया है, ठीक है। तो यहाँ से फाइनली आपका d x by d t की जो वैल्यू है वो आ गया eight upon three x square, और इसकी वैल्यू को हमने यहाँ पे पुट कर देना है। तो हमने लिख देना यहाँ पे पुट इन टू, आपने इसकी वैल्यू को टू में पुट कर दिया, ठीक है ना। तो यहाँ पे therefore d A upon d t की जो वैल्यू है वो आपको हो गया twelve x, twelve x dot d x upon d t की वैल्यू हमारे को मिल गया eight upon three x square. अब देखिए यहाँ पे ये कैंसिल होने पे फोर हो गया, ये कैंसिल हुआ है ना। तो फाइनली हमारे पास क्या बचा यहाँ पे एट फोर को एट को फोर से मल्टीप्लाई कर दें थर्टी टू अपॉन एक्स, ठीक है। अब यहाँ पे देखें आप तो ये d A upon d t, तो फाइनली आपको d A upon d t find करना है when when length of edge कितना गिवन है इसका ट्वेल्व सेंटीमीटर। तो जहां एक्स वन ट्वेल्व पुट कर दें तो थर्टी टू अपॉन ट्वेल्व, अब इसे सॉल्व कर दें एट फोर जो थर्टी टू, और ये आपका आंसर हो गया एट बाई थ्री। अब ये देखिए हमें यहाँ पे यूनिट एंड में मेंशन कर देना है। तो हमने देखा यहाँ पर जो यूनिट आपका गिवन है वो सेंटीमीटर्स में गिवन है, और एरिया जो है, एरिया होता है सेंटीमीटर स्क्वायर पर सेंटीमीटर, तो आपका ये आंसर हो गया, ठीक है। तो एरिया हमारे कितने रेट से इंक्रीज कर रही है, तो बाद में आप लैंग्वेज में लिख दिया कीजिए, ज़्यादा बेस्ट होता है, ठीक है ना। Therefore area is area is increasing At the rate eight by three centimetre square per centimetre, sorry centimetre square per centimetre नहीं होगा, सेंटीमीटर स्क्वायर पर सेकेंड होगा, टाइम के रिस्पेक्ट में है ना, तो यहाँ पे हम टाइम के रिस्पेक्ट में लिखेंगे, ठीक है ना। dt है नीचे में तो ये टाइम के रिस्पेक्ट में है, तो सेंटीमीटर स्क्वायर पर सेकेंड है, ठीक है ना। तो ये आपका आंसर हो गया। इसके बाद हम क्वेश्चन थर्ड करते हैं, आप इसे नोट कर लीजिए। क्वेश्चन थर्ड देखते हैं। क्वेश्चन थर्ड में गिवन है आपका the radius of a circle is increasing uniformly at the rate of three centimetre per second. यहाँ पे मेंशन किया हुआ है कि radius of a circle is increasing, है ना, आपका सर्कल का रेडियस जो है यूनिफॉर्मली क्या कर रहा है, चेंज कर रहा है थ्री सेंटीमीटर पर सेकेंड, ठीक है। क्वेश्चन ये थर्ड है। तो आपका यहाँ पे गिवन है d r upon d t, we have d r upon d t given है थ्री सेंटीमीटर पर सेकेंड। तो क्या बोला, find the find the rate at which the area of circle is increasing. आपको क्या करना है, find the rate at which area of circle is increasing when the radius is ten centimetre. मतलब आपको फाइंड क्या करना है, आपको फाइंड करना है टू फाइंड, अगर रेडियस हमारा आर है तो आपको फाइंड करना है एरिया जो है, ठीक है ना, एरिया हमारा इंक्रीज कर रहा है, ये फाइंड करना है जब हमारा रेडियस कितना है टेन सेंटीमीटर, तो एरिया कितने के रेट से इंक्रीज कर रहा है ये फाइंड करना है आपको जब हमारा रेडियस टेन सेंटीमीटर है। तो हमें पता है कि area of circle pi r square area, तो हमने पाई आर स्क्वायर कर लिया, इसे डिफ्रेंशिएट करेंगे, differentiate with respect to time, ठीक है, we get, अगर इसे टाइम के रिस्पेक्ट में करेंगे तो d A upon d t equal to pi constant as it is रहेगा, ठीक है, क्योंकि हम कांस्टेंट को डिफ्रेंशिएट नहीं करते हैं। आर स्क्वायर को डिफ्रेंशिएट करेंगे तो टू are आएगा, फिर बाद में आप आर को डिफ्रेंशिएट करेंगे तो d r upon d t हो जाएगा, ठीक है ना। ये बात समझ में आ रही है आपको? तो अब देखिए यहाँ पे इसके बाद आपको एरिया फाइंड करना है when are की वैल्यू कितनी गिवन है टेन सेंटीमीटर, तो ये आपको हो गया पाई टू इंटू में आपको हो गया ये टू इंटू टेन है ना, आप ऐसे कर लें टू इंटू में आपका ये टेन हो गया। और इसके बाद एक बात और है, d r by d t हमारे को गिवन है थ्री, तो आपका ये थ्री हो गया, ठीक है ना। तो फाइनली आंसर आपका यहाँ पे हो गया सिक्सटी पाई सिक्सटी पाई, और हमारा एरिया है सेंटीमीटर के फॉर्म में तो सेंटीमीटर स्क्वायर पर सेकेंड हो जाएगा, ठीक है। ये हमारा फाइनल आंसर हो गया। मीन्स हमारा यहाँ पे एरिया जो है sixty pi centimetre square change कर रहा है पर सेकेंड, एक सेकेंड में हमारा एरिया इतने के रेट से आपको चेंज कर रहा है, इंक्रीज कर रहा है। तो आप यहाँ पे लिख देंगे therefore area of circle, area of, last में लैंग्वेज लिख दिया कीजिए, ठीक है, therefore area of circle is increasing At the rate sixty pi centimetre square per second, ठीक है। ये आपका फाइनल आंसर हो गया। इसके बाद हम क्वेश्चन फोर देखते हैं। क्वेश्चन फोर में क्या गिवन है आपको, इसमें लिखा हुआ है an edge of a circle sorry an edge of a variable cube is increasing at the rate of three centimetre per second, ठीक है। तो इसमें कह रहा है कि एक क्यूब गिवन है और उसका एज जो है, मीन्स उसका साइड जो है वो इंक्रीज करता है थ्री सेंटीमीटर पर सेकेंड। फिर पूछ रहा है यहाँ पे how fast is the volume of the cube increasing. यहाँ पे क्या निकालना है आपको, volume of the cube increasing, ठीक है, when edge is ten centimetre ten centimetre long. तो क्वेश्चन टू में और थर्ड में सॉरी फोर्थ में क्या डिफरेंस है। टू में हमें वहां निकालना था एरिया, एरिया कितने के रेट से चेंज कर रहा है। अब हमें यहाँ पे क्या फाइंड करना है, volume. How fast is the volume of the cube increasing when the edge is ten centimetre long. तो पहले हमें जो चीजें गिवन है हम यहाँ पे मेंशन कर लेंगे, ठीक है। तो क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन आपका ये फोर्थ है, क्वेश्चन फोर देखते हैं, ठीक है। तो फोर्थ में आपका d r upon d t given है, d r upon d t is equal to given है आपको थ्री सेंटीमीटर पर सेकेंड, ठीक है। और उसके बाद हमें फाइंड करना है how fast is the volume of cube increasing, है ना। तो volume of cube, volume of जो हमारा क्यूब होगा उसको हमने साइड का क्यूब मान लिया। अगर यहाँ लेट कर लेंगे side of side of cube, इसको हमने x मान लिया, तो वॉल्यूम ऑफ क्यूब आएगा साइड the cube, okay. तो अब यहाँ पे देखें, और ये चीज़ें हमारे को गिवन है, हमने मेंशन कर दिया कि हमारा ये गिवन है। तो वॉल्यूम को we let कर लिया और ये एक्स क्यूब है, इसे हम डिफ्रेंशिएट करेंगे विद रिस्पेक्ट टू टाइम, क्योंकि ये टाइम के रिस्पेक्ट में है तो ये भी टाइम के रिस्पेक्ट में आएगा, ठीक है ना, we get. तो फाइनली हमारा क्या है, d v by d t equal to three x square into आपका d x by d t होगा। पहले आपने एक्स क्यूब को डिफ्रेंशिएट किया थ्री एक्स स्क्वायर, बाद में एक्स को टी के रिस्पेक्ट में करना है तो d x upon d t होगा, ठीक है। तो d v by d t हमें तो निकालना ही है, ये फाइंड ही करना है। D v by d t is equal to, अब यहाँ पे एक चीज़ देखें आप, कितने पे निकालना है आपको, ये आपको निकालना है जब हमारा x कितना गिवन है, when x is equal to ten centimetre long, तो जहाँ पर x है वहाँ पे आपको टेन आ जाएगा, तो टेन का square into d x by d t की वैल्यू गिवन है थ्री, तो हमने यहाँ पे थ्री मेंशन कर दिया। तो ये फाइनली हमारा आंसर कितना हो गया, आ, ये हो जाएगा आपको nine hundred centimetre cube per second, ठीक है। अब इसे मल्टीप्लाई कर ली, इतनी वैल्यू आएगी, ठीक है। तो इसका मतलब ये हुआ कि हमारा वॉल्यूम जो है, therefore volume volume of cube volume of cube is Increasing at the rate nine hundred centimetre cube per second, है ना। इससे आप नोट कर लीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है क्वेश्चन फाइव है। इसमें <clears throat> question given है, stone is drop into a quiet lake and waves move in circles at the speed of five centimetre per second. Question कह रहा है कि एक स्टोन जो है क्वाइट लेक में, शांत लेक में, शांत तालाब में आप ड्रॉप करते हैं तो वहां से क्या होता है, एक वेव्स मूव करता है, वेव्स मूव करता है इन सर्कल्स, ठीक है ना, और कितने की स्पीड से करता है, फाइव सेंटीमीटर पर सेकेंड। फिर आगे कह रहा है आपको at the instant when the radius of the circle circular wave is eight centimetre, तो जो सर्कुलर वेव है अगर उसका रेडियस हमारा एट सेंटीमीटर है तो how fast is the enclosed area increasing, तो आपका जो इनक्लोज्ड एरिया है कितने के रेट से वो इंक्रीज करेगा ये बताना है, ठीक है। जो क्वेश्चन हमने अभी पढ़ा है तो इसे हम समराइज करते हैं, ठीक है। क्वेश्चन में सबसे पहले कह रहा है कि एक शांत तालाब है, हम एक यहाँ पे एक तालाब बना लेते हैं, ठीक है ना, और क्या करना है इसमें, मुझे पता है गंदा सा डायग्राम है लेकिन कोई नहीं समझिए। और इसमें हमने क्या कर दिया, यहाँ पे एक स्टोन को ड्रॉप किया, समझिए कि हमने एक स्टोन को ऐसे ड्रॉप कर दिया यहाँ पे, ठीक है ना। तो अब ये क्या होगा, यहाँ पे सर्कल ऐसे वेव ऐसे बनेगा, ठीक है ना। बचपन में हम करते थे, बारिश के पानी जब इकट्ठा हो जाया करता था या तालाब में हम स्टोन को ड्रॉप करते थे तो इस तरह के सर्कुलर वेव हमारा बनता था, ठीक है ना। तब ये देखिए यहाँ पे पहले इस वाले रेडियस ये है, फिर रेडियस ये है ना, रेडियस चेंज कर रहा है तो हमारा क्या कर रहा है, एरिया भी चेंज हो रहा है, है ना, सर्कल एक्सपैंड कर रहा है तो हमारा एरिया चेंज कर रहा है। तो यहाँ पे देखिए आपको क्वेश्चन में क्या कह रहा है कि हमें क्या गिवन है, <clears throat> जब ये एक्सपेंड कितने के रेट से कर रहा है, फाइव सेंटीमीटर पर सेकेंड। अब मसला यहाँ पे ये राइज हो गया, ये फाइव सेंटीमीटर पर सेकेंड क्या है, ये हमारा रेडियस है, रेडियस है या ये हमारा सरकमफ्रेंस है। सरकमफ्रेंस को हमने सी मान लिया, ठीक है ना, क्योंकि रेडियस को भी हम सेंटीमीटर से करेंगे और सरकमफ्रेंस को भी हम उसका जो उसका भी यूनिट हमारा क्या होगा, सेंटीमीटर में होगा। अगर ये फाइव सेंटीमीटर गिवन है तो रेडियस भी सेंटीमीटर में आता है और सरकमफ्रेंस भी हमारा सेंटीमीटर में आता है सर्कल का, ठीक है ना। तो अब ये रेडियस है या सरकमफ्रेंस है, now we have to know that thing, okay. तो क्वेश्चंस को बहुत ही केयरफुली पढ़ेंगे तो समझ में आपको आएगा। क्वेश्चंस में आगे क्या बोला है, at the instant when the radius of the circular wave is eight centimetre, एक क्लू यहाँ दिया। दूसरा how fast is the enclosed area increasing, तो जब एरिया आप निकालेंगे तो क्या आएगा, पाई आर स्क्वायर आएगा, क्लियर है ना। तो वहां पे आप देखिए एरिया किससे रिलेट कर रहा है, आर से कर रहा है, सर्कमफ्रेंस से वहां भी नहीं कर रहा है, ठीक है ना। और ऐसे भी ये जो वेव हमारा इंक्रीज कर रहा है तो हम क्या यहाँ पे लेंगे कि हमारा रेडियस इंक्रीज कर रहा है तो हमारा एरिया भी इंक्रीज कर रहा है। उसके साथ साथ आप क्वेश्चंस को पढ़ेंगे तो वहाँ पर रेडियस गिवन है और एरिया हमें फाइंड करना है, ठीक है ना। इसलिए हम यहाँ पे सर्कमफ्रेंस नहीं लेंगे, हम यहाँ पे क्या लेंगे, रेडियस लेंगे, ये हमारा गिवन है, तो अब हमें फाइनली करना है एरिया ऑफ सर्कल, और हमें फाइंड क्या करना है वो लिख देता हूँ यहाँ पे। टू फाइंड, आपको फाइंड करना है area when r is equal to eight centimetre. जब हमारा रेडियस रेडियस एट सेंटीमीटर पे होगा तो एट सेंटी पर एट सेंटीमीटर में instantaneous rate of change of circle क्या होगा, हमें ये फाइंड करना है, ठीक है। तो एरिया ऑफ सर्कल हमारा होता है पाई आर स्क्वायर. तो देखेंगे यहाँ पे इसे हम डिफ्रेंशिएट करेंगे विद रिस्पेक्ट टू टाइम, तो ये आपका d A upon d t हो गया और पाई कांस्टेंट है छोड़ देंगे, आर स्क्वायर को डिफ्रेंशिएट करेंगे तो आपको टू are आएगा, then you have to differentiate r with respect to time, तो d r upon d t हो गया, ठीक है। तो ये two pi r d r upon d t की वैल्यू क्या है हमारा फाइव है, ठीक है। इससे फर्स्ट मान लीजिए और यहाँ लिख देंगे फ्रॉम फर्स्ट, हमने फर्स्ट से पुट किया तो ये कितना हो जाएगा टेन पाई are, ठीक है ना। ये हमारा हुआ d A upon d t. तो हमें क्या करना है, एरिया फाइंड करना है, कितने के रेट चेंज कर रहा है वेन जब आर हमारा क्या है एट सेंटीमीटर है। देयरफॉर हम यहाँ लिखेंगे d A upon d t when r is equal to कितना है, are is equal to हमारा है एट सेंटीमीटर, तो ये कितना होगा एट पुट कीजिएगा तो एट टेन जा एटी, तो एटी पाई, ठीक है ना। अब यहाँ पर यूनिट लिखना मत भूलेंगे आप, यूनिट क्या लिखना है, एरिया है, तो एरिया के लिए आपको आएगा सेंटीमीटर स्क्वायर, है ना, और यहाँ पे टाइम के लिए हमने सेकेंड लिया, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे सेकंड्स के रिस्पेक्ट में इसलिए हमने यहाँ सेकंड लिया। अगर यहाँ मिनट होता तो हम यहाँ मिनट लेते हैं, समझे ना, और यहाँ पे सेंटीमीटर था इसलिए हमने सेंटीमीटर स्क्वायर लिया, अगर यहाँ पे मीटर होता तो हम यहाँ मीटर स्क्वायर लेते, क्वाइट सिंपल है ना। तो अब यहाँ पे हमने क्या निकाला, हमने एरिया निकाल लिया, लैंग्वेज मेंशन कर दीजिए, therefore area of circle is increasing at the rate eighty pi centimetre square per second, that's your answer. Okay, तो आप इसे नोट कर लीजिए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा गिवन है, the radius of a circle, the radius of a circle is increasing at the rate of zero point seven centimetre per second, what is the rate of increases sorry increases of its circumference. Okay, तो आपको यहाँ पे d r upon d t given है, सिंपल है, बहुत ही सिंपल है, आप ये खुद से भी कर सकते हैं। D r upon d t given है और ये गिवन है zero point seven centimetre per second, और हमें सर्कमफ्रेंस से बात करनी है, तो सर्कमफ्रेंस ऑफ अ सर्कल ये होता है आपको टू पाई are, circumference को हम सी मान लेंगे और हमने इसे टू पाई are लिया और इसे डिफ्रेंशिएट करना है विद रिस्पेक्ट टू टाइम, तो हम इसे डिफ्रेंशिएट करेंगे तो ये आपका हो जाएगा d c upon d t equal to two pi constant as it is रहेगा, आर को डिफ्रेंशिएट करेंगे तो d r upon d t, इसे आप फर्स्ट मान लें और जहाँ पे d r upon d t value put कर दें आप, ठीक है ना। तो two pi zero point seven और हमने मेंशन कर दिया, हमने फर्स्ट से पुट किया इसे, तो ये आपका one point four pi centimetre per second answer हो गया, है ना। आप बस यहाँ पे लैंग्वेज लिख दीजिएगा क्या, therefore circumference is increasing at the rate of one point four pi centimetre per second. यहाँ पे सेंटीमीटर क्यों लिया, क्योंकि सर्कमफ्रेंस के जो आपका यूनिट होता है वो सेंटीमीटर में ही आता है। क्लियर इतनी बात है। तो इस सिक्स के बाद आप क्वेश्चन नंबर सेवन हम करेंगे, पहले इसे मैं रब कर देता हूँ। क्वेश्चन सेवन आप जब तक पढ़ लें, आप इसे नोट कर लिया कीजिए, वीडियो को पॉज कर कर इसे आप नोट कर लिया कीजिए, ठीक है ना। क्वेश्चन सेवन देखते हैं, इसमें गिवन है the length x of a rectangle is decreasing at the rate of five centimetre per minute, या मिनट्स में गिवन है, and the width y is increasing at the rate of four centimetre per minute. फिर क्वेश्चन आगे कह रहा है when x की वैल्यू आपको एट सेंटीमीटर है और y हमारा सिक्स सेंटीमीटर है, तो find the rates of change. First point में आपको गिवन है the perimeter और बी पार्ट में सेकंड पॉइंट में गिवन है एरिया ऑफ the rectangle. चलिए हम यहाँ पर डायग्राम बनाते हैं, समझते हैं यहाँ पे क्या कितनी बातें इसमें गिवन है। तो यहाँ पे आपका एक रेक्टेंगल गिवन है और रेक्टेंगल में लेंथ को इसने एक्स लेट किया है और ब्रेथ को वाई किया है आपको, ठीक है। और इसमें कह रहा है कि the length x of the rectangle is decreasing. जब जो चीज़ें हमारी डिक्रीज करती है तो उससे पहले हम साइन नेगेटिव लगा देते हैं, ठीक है ना। अगर ये x है हमारा, तो क्वेश्चन नंबर आपका सेवन में सेवन में आपका क्या गिवन है, हमें गिवन है d x upon d t और वो भी क्या गिवन है, माइनस का five, minus five centimetre per minute, ये मिनट का साइन है, ठीक है ना। क्योंकि यहाँ बोला है डिक्रीजिंग, डिक्रीजिंग जैसे बोलेगा हम साइन नेगेटिव लगा देंगे, ठीक है। और पॉजिटिव होता है तो उसका मतलब क्या है, वो इंक्रीजिंग है, ठीक है। तो चलिए देखते हैं यहाँ पे, हालांकि इसके बाद हमारा टॉपिक इंक्रीजिंग डिक्रीजिंग है, हमें वहाँ पे भी पढ़ना है इस बात को। खैर, और इसके बाद आपको और क्या गिवन है, d y by d t, ये आपको गिवन है four centimetre per minute, four centimetre per minute. Clear इतनी बातें। तो इसमें आपको फाइंड करना है कि इसके जो पेरीमीटर है, आ, समझेंगे हमें क्या फाइंड करना है, to find to find A point में फाइंड करना है। अगर हम पेरीमीटर को सी मान लें तो D C upon D T कब, जब x की वैल्यू हमारे को गिवन है एट सेंटीमीटर और y की वैल्यू गिवन है हमारे को six centimetre, sorry six metre, हाँ सेंटीमीटर, सिक्स सेंटीमीटर गिवन है, तो इसकी वैल्यू क्या होगी, सेम बी में आपको क्या एरिया निकालना है, तो एरिया, ठीक है, सेम x की वैल्यू एट सेंटीमीटर और y की वैल्यू जब सिक्स सेंटीमीटर गिवन है तो क्या होगा, हमें यह फाइंड करना है। इतनी बातें क्लियर है।
तो चलिए हम इस पर काम करते हैं। अब यहाँ पे देखिए आपका वेरी फर्स्ट पॉइंट हमारा ए है और ए में हमें फाइंड करना है, पेरीमीटर फाइंड करना है। तो हमारा इसका जो पेरीमीटर होगा, चलिए लिख दीजिए पूरा ही, जो पेरीमीटर होगा वो क्या होगा, यहाँ पे टू एक्स प्लस वाई। आपको पता है रेक्टेंगल का पेरीमीटर क्या होता है, आ, अगर ये एक्स है तो ये भी एक्स है, वाई तो ये भी वाई है ना। फार्मूला क्या होता है, two length plus breadth. Length हमारा हो गया एक्स और ब्रेथ हमारा वाई है, हमने टू पहले लिख दिया है ना। तो टू लेंथ प्लस ब्रेथ, तो लेंथ की प्लेस पे एक्स हो गया और ब्रेथ की प्लेस पे वाई हो गया। तो चलिए पेरीमीटर को हमने सी मान लिया है, तो सी क्या है, टू एक्स प्लस वाई है, हमने इसे डिफ्रेंशिएट करना है विद रिस्पेक्ट टू टाइम। तो ये आपको d c upon d t हो जाएगा, two constant as it is रहेगा, एक्स को डिफ्रेंशिएट करें तो आपको ये d x upon d t हो जाएगा, अब फिर प्लस वाई को डिफ्रेंशिएट करेंगे तो आपको d y by d t हो गया, ठीक है। तो ये two d x upon d t की वैल्यू हमारे को माइनस का फाइव है, फिर plus d y by d t की वैल्यू हमारे को फोर है, ठीक है ना। अगर इसे सॉल्व करेंगे तो हमारी वैल्यू माइनस टू आ गई, ठीक है। तो माइनस टू आ गई तो हमें यहाँ पे क्या लिखना है कि हमारा डी सी अपॉन जो डी टी है वो आपको हो गया माइनस का टू, ठीक है। और यूनिट क्या आएगा यहाँ पे इसका, सेंटीमीटर पर मिनट, मतलब यहाँ पे पेरीमीटर हमारा क्या हो रहा है, डिक्रीज कर रहा है। इसके बाद हम इसका लैंग्वेज मेंशन कर देंगे, यहाँ पे मेंशन करेंगे therefore perimeter of circle is decreasing decreasing at the rate, कितने के रेट से, दो है हमारा, है ना, तो टू सेंटीमीटर पर मिनट। एक बात याद रखेंगे, जैसे हमने यहाँ पर वर्ड लिख दिया डिक्रीजिंग, तो यहाँ पर माइनस का साइन मत दिखाइएगा, ठीक है ना, क्योंकि डिक्रीजिंग का मतलब हो गया कि वो हमारा नेगेटिव है, ठीक है, डिक्रीज कर रहा है। अब यहाँ पर डिक्रीजिंग भी लिख दें, यहाँ पर माइनस भी लिख दें तो फिर वो गलत हो जाएगा, ठीक है। अब हमने यहाँ पे लैंग्वेज नहीं लिखा था, स्टेटमेंट नहीं लिखा था, तो माइनस टू ये शो कर रहा है, ये डिक्रीज कर रहा है, हमने यहाँ पे लैंग्वेज में लिख दिया, ठीक है। तो ये हमारा ए हो गया। अब इसके बाद हमें बी पार्ट बी पार्ट करना है। इसका बी पार्ट क्या होगा, बी पार्ट में हमें एरिया पे काम करना है। तो एरिया क्या होता है, लेंथ इंटू ब्रेथ, है ना। तो एरिया को आप ए मान ले, ये लेंथ इंटू ब्रेथ हो गया। अब यहाँ पे प्रोडक्ट अप्लाई कर दें तो डी अपॉन डी टी जो आपका आएगा, एक्स को डिफ्रेंशिएट करेंगे तो कितना आएगा, d x by d t, क्योंकि हम टाइम के रिस्पेक्ट में कर रहे हैं। अब वाई को एज it is छोड़ दें, फिर प्लस में एक्स को छोड़ें और वाई को डिफ्रेंशिएट करेंगे तो ये d y by d t हो जाएगा, ठीक है। तो अब देखें यहाँ पे, समझें ध्यान से, क्या समझना आपको कि एरिया हमें निकालना है टाइम के रिस्पेक्ट पे। तो हमारे को यहाँ पे x की वैल्यू और y की वैल्यू गिवन है, ठीक है। तो यहाँ पे लिख देंगे when x की वैल्यू हमारे को गिवन है एट सेंटीमीटर और y की वैल्यू गिवन है six centi six centimetre, okay. तो हमारा जो d a upon d t की जो वैल्यू आएगी वो वैल्यू क्या होगा, जहाँ d x upon d t है उसकी वैल्यू है माइनस का फाइव, तो इसके प्लेस पे आप पुट करेंगे माइनस फाइव और y की वैल्यू है हमारे को सिक्स, y की वैल्यू है सिक्स, फिर आपको प्लस x की वैल्यू है एट और d y by d t की वैल्यू है फोर, हमने यहाँ पे फोर पुट कर दिया, ठीक है ना। तो फाइनली माइनस का थर्टी प्लस में थर्टी टू हो गया, तो वैल्यू कितनी आ गई टू, ये प्लस का टू आ गया, तो d A upon d t की वैल्यू प्लस में टू आ गया। <clears throat> तो हमने यहाँ पे क्या लिखना है, सेंटीमीटर स्क्वायर पर मिनट, है ना, क्योंकि एरिया है, एरिया का यूनिट सेंटीमीटर स्क्वायर में आ गया है ना, स्क्वायर यूनिट में आता है। तो लैंग्वेज मेंशन कर देना आप खुद से। Therefore area of a rectangle is area of, sorry perimeter of circle नहीं है, पेरीमीटर ऑफ रेक्टेंगल है, रेक्टेंगल is, ठीक है ना। अभी हम सर्कल सर्कल कर रहे थे तो माइंड में सर्कल ही चल रहा था, ठीक है। तो therefore area of rectangle is increasing at the rate of two centimetre square per minute, है ना। ये आपका आंसर हो गया, आप इसे नोट कर लीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं, क्वेश्चन एट है। क्वेश्चन एट आपको है, a balloon which always remains spherical on inflation, ठीक है। एक बलून है जो हमेशा और हमेशा स्फेरिकल शेप में रहता है, एक गोलाकार शेप में रहता है ऑन इन्फ्लेशन, ठीक है ना। जब उसे आप फैलाएंगे तो इन्फ्लेशन होने पे भी वो हमारा क्या रहता है, स्फेरिकल रहता है। Is being inflated by pumping in nine hundred cubic centimetres of gas per second. Means आप उसमें पर सेकेंड जो गैस फिल करते हैं वो नाइन हंड्रेड सेंटीमीटर क्यूब करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे ये बात तो श्योर हो गई कि हमारे को यहाँ पे वॉल्यूम गिवन है विद रिस्पेक्ट टू टाइम, किसका, बलून का। और उसके बाद आगे क्या फाइंड करना है इसमें, find the rate at which the radius of the balloon increases when the radius is fifteen centimetre, है ना। तो हम एक यहाँ पे क्या करते हैं, एक स्फेरिकल एक स्फेरिकल शेप बना लेते हैं, ठीक है। आप बना लेना अच्छे से, कोई दिक्कत नहीं, मेरी डायग्राम थोड़ी गंदी होती है, ठीक है ना। लो मान लेते हैं ये क्या है ये, ठीक है ना, ये हमारा ये है और इसका रेडियस को हमने आर मान लिया। तो हमें फाइंड करना है कि अब find the rate at which the radius of the balloon increases, है ना। तो हमें फाइंड करना है d r by d t when r equal to fifteen centimetre is equal to what. Simple सा फंडा है। अब जैसे समझे आपके पास एक बलून है और उस बलून में आप nine hundred centimetre cube gas per second fill कर रहे हैं, तो उसका वॉल्यूम क्या कर रहा है, इंक्रीज कर रहा है। जब वॉल्यूम इंक्रीज कर रहा है तो उसका रेडियस भी इंक्रीज करेगा, है ना। तो यही क्वेश्चन में कह रहा है कि अगर रेडियस इसका पंद्रह सेंटीमीटर तक रीच कर जाए तो वो रेडियस कितने के रेट से चेंज कर रहा है, आपको ये फाइंड करना है। ओके, तो पहले हमें क्या गिवन है, क्वेश्चन हमारा है एट है, इसमें देखेंगे आप हमें गिवन है d v by d t nine hundred centimetre cube per second ये गिवन है और हमें फाइंड करना है d r by d t. तो आपको पता है वॉल्यूम ऑफ स्फीयर जो होता है वो four by three pi r cube होता है, अब हमने इसे डिफ्रेंशिएट करना है विद रिस्पेक्ट टू टाइम, तो हमने इसे डिफ्रेंशिएट किया विद रिस्पेक्ट टू टाइम, तो ये आपको हो गया d v by d t equal to four by three pi constant है, ये पूरी वैल्यू एज it is रहेगी। Are cube को डिफ्रेंशिएट करेंगे तो ये आपको थ्री are square, फिर बाद में आर को डिफ्रेंशिएट करेंगे तो d r by d t होगा, ठीक है। थ्री से ये थ्री कैंसिल हो गया, तो फाइनली आपके पास बचा फोर पाई are square, और d r by d t की वैल्यू हमें नहीं पता, हमें ये फाइंड करना है, ठीक है। तो ये हमारा d r by d t है, बट हमें d v by d t की वैल्यू पता है वो नाइन हंड्रेड है, तो हमने यहाँ मेंशन कर दिया ये नाइन हंड्रेड, इसे फर्स्ट मान लिया और लिख दिया हमने यहाँ पे फ्रॉम फर्स्ट। क्लियर इतनी बातें। तो अब देखें आप, ये आपको फोर से कैंसिल हो जाएगा, फोर से कैंसिल हो जाएगा टू ट्वेंटी फाइव, तो यहाँ से आपको d r by d t की जो वैल्यू आ गई कितना आ गया two two five upon pi r square. तो हमें क्या चाहिए, रेडियस कितने के रेट से चेंज कर रही है, रेडियस कितने के रेट से चेंज कर रही है, कब, जब हमारा रेडियस कितना है फिफ्टीन सेंटीमीटर है ना। तो हमें आंसर निकालना है d r upon d t when हमारा आर कितना है फिफ्टीन सेंटीमीटर, तो जहाँ पे आपका आर आर है वहाँ पे हमें फिफ्टीन पुट कर देना है। तो ऊपर में टू टू फाइव अपॉन नीचे पाई है, यहाँ फिफ्टीन दी स्क्वायर आएगा, ठीक है ना, are plus हमने फिफ्टीन पुट कर दिया और फिफ्टीन का स्क्वायर टू ट्वेंटी फाइव ही होता है, इससे पूरा कैंसिल हो गया। तो फाइनली जो आपके पास बचा वो बचा वन बाई पाई। तो आपका d r by d t जो हो गया, d r by d t ये आपका हो गया वन बाई पाई, और ये हमारा यूनिट सेंटीमीटर में है, तो ये कितना आएगा सेंटीमीटर पर सेकेंड। ये आपका आंसर हो गया। लैंग्वेज आप खुद से मेंशन कर लीजिएगा। Therefore radius of the balloon, spherical balloon is increasing at the rate of one by pi centimetre per second. Okay, आप इसे नोट कर लीजिए। चलिए हम नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं, क्वेश्चन नंबर नाइन। और क्वेश्चन नंबर नाइन इस पार्ट का ये लास्ट वीडियो लास्ट क्वेश्चन है। इसके बाद हम क्वेश्चन जो टेन से लेकर सेवनटीन तक रिमेनिंग क्वेश्चंस नेक्स्ट पार्ट में करेंगे, जो पार्ट टू होगा, ये पार्ट वन है, ठीक है। A O D applications of derivative का जो फर्स्ट टॉपिक हमारा है rate of change of quantities, तो rate of change का ये हमारा आज का लास्ट क्वेश्चन है, ठीक है। जो रेस्ट क्वेश्चंस आपके क्वेश्चन नंबर टेन से सेवनटीन मैं आपको coming video means part two में बताऊंगा, ठीक है। ये पार्ट वन है, पार्ट टू में बताऊंगा, क्लियर है। उससे भी मैं बहुत जल्दी ही अपलोड कर दूंगा, क्योंकि मैं सारे क्वेश्चंस को एक ही साथ करवा दूंगा, लेंदी वीडियो हो जाता है, ठीक है। क्वेश्चन नाइन देखते हैं। क्वेश्चन नाइन में आपको गिवन है a balloon which always remains spherical has a variable radius. एक बलून है जो आपका हमेशा और हमेशा स्फेरिकल रहता है और जिसका रेडियस हमारा क्या है, वेरिएबल है, ठीक है। और find the rate at which its volume is increasing with the radius When the uh, when the latter is ten centimeter. Question में कह रहा है आपको आपको find the rate of find the rate at which its volume is increasing. आपको बताना है uh, इसके वॉल्यूम कितने के रेट से इंक्रीज कर रही है विद रिस्पेक्ट टू रेडियस। याद रखेंगे यहाँ पे टाइम नहीं गिवन है, यहाँ पे रेडियस के रिस्पेक्ट में हमें डिफरेंशिएट करना है। कब, जब रेडियस हमारा कितना हो, रेडियस हमारा हो यहाँ पे आप नाइन क्वेश्चन टेन सेंटीमीटर हो, ठीक है ना। समझेंगे आपका एक स्फीयर आपका है, ठीक है ना, ये हमारा रेडियस है, तो आपको फाइंड करना है d v upon d r when r is equal to ten centimetre होगा तो इसकी वॉल्यूम कितने के रेट से आपको इंक्रीज कर रही है, ठीक है। अब हमें देखना है कि इसमें गिवन क्या है भाई, तो गिवन तो यहाँ पे कुछ नहीं है, डायरेक्टली हमें सॉल्व करना है। सिर्फ इतनी बात गिवन है कि आर हमारा टेन सेंटीमीटर होगा। तो हमने क्वेश्चन नंबर नाइन में बहुत सिंपल है, लेट कर लिया और रेडियस को आर मान लिया, तो वॉल्यूम ऑफ स्फीयर ये होगा four by three pi r cube, ठीक है। तो हमने डिफ्रेंशिएट करना है इसे, differentiate with respect to r we get. तो ये आपका d v by d v by ये डी आर हो जाएगा आपका, क्योंकि हमें आर के रिस्पेक्ट में करना है, गिवन है। Four by three pi constant as it is रहेगा, आर क्यूब को डिफ्रेंशिएट करेंगे तो क्या आएगा थ्री are square, फिर बाद में हम क्या करेंगे d r by d r, और d r by d r कितना होगा वन, है ना। जैसे d x by d x क्या होता था वन, तो इसलिए हम d r by d r नहीं लिखेंगे, ठीक है ना। अब हमें वॉल्यूम चाहिए when are equal to है टेन सेंटीमीटर, तो कुछ नहीं करना, ये थ्री थ्री कैंसिल कर दीजिए, ये फोर है, ये पाई और आर के प्लेस पे टेन पुट कर दीजिए, तो फाइनली आपका आंसर आ गया four hundred pi four hundred pi centimetre cube per centimetre. Volume के लिए हमारा क्यूब आ गया और रेडियस के लिए सेंटीमीटर आ गया। तो लैंग्वेज क्या लिखेंगे, therefore therefore volume of balloon is increases increasing at the rate of four hundred pi centimetre cube per second. Okay, तो ये आपका rate of change का आज का लास्ट क्वेश्चन है। और जैसे मैंने बताया अभी आपको कि अब क्वेश्चन नंबर टेन से लेकर आपको सेवनटीन तक मैं part two means coming video में मैं आपको बताऊंगा। और क्वेश्चन नंबर टेन बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, क्वेश्चन इसमें कुछ क्वेश्चन ऐसे हैं जो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ठीक है ना, एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से है। क्वेश्चन टेन हो गया, फिर क्वेश्चन फोर्टीन हो गया, है ना, तो सारे के सारे हम डिस्कस करेंगे कमिंग वीडियो में, ठीक है। और एक बात मैं ये कहना चाहता हूँ कि आप मुझे बताया करें कि आपको वीडियो कैसी लगी, ठीक है ना, और आपको कितनी बातें समझ में आती है या नहीं आती है, ठीक है ना। ये सारी अगर आती है तो भी आप बताएं मुझे, अगर नहीं आती है तो भी बताएं मुझे, ठीक है ना। आप मुझे कमेंट करके बताएंगे, आप अपने सजेशन मुझे हमें देंगे तो ही मुझे मालूम चलेगा कि आपको समझ में आ रहा है या नहीं आ रहा, मीन्स जो वर्क मैं कर रहा हूँ आपके लिए वो फ्रूटफुल है या नहीं है।
ये सारा का सारा डिपेंड करता है आपके कमेंट्स पे, ठीक है, और आपके कमेंट्स मैं पढ़ता हूँ, ठीक है। अच्छा, दूसरी बात ये भी है कि आप इस वीडियोज़ को अपने फ्रेंड्स से शेयर किया करें, क्योंकि आप भी इसके बेनिफिट्स उठाएं और अपने फ्रेंड्स को भी इसके बेनिफिट्स लेने दें, ठीक है। ऑल the very best, आप इसे नोट कर लीजिए। अब हम मिलते हैं आपको कमिंग वीडियो में। Okay, all the best, bye.